काल का शीमला ट्वाय ट्रेंज जर्नी में वाईटी भारत के सभी वीवर्स का बहुत बहुत स्वागत है तो आईए शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही इंटरस्टिंग जर्नी 3, 2, 1, स्टार्ट 3, 2, 1, स्टार्ट वोहां बसड कर आपने दी कोई सियां बलाया माल रिकिये वोहां बसड कर आपने दी कोई सियां बलाया माल रिकिये कर दोस्तों कालका शिम्ला टॉय ट्रेंज से हम सफर करेंगे 96 किलोमेटर्स का और यह लगबद 11 स्टॉप भी जा करके स्टेशन पर रुखेगी आगे आप इस वीडियो में देखेंगे ठेके करके सारे स्टेशन का नजाराख अलाकि हरे स्टेशन में लगबद 2,1 या जादा से जादा बरोग पर रुखेगी लगबद 8 मिनिट के आसपास ऐसा मैंने यहाँ पर देखा है चार्ट में काल का शिमला ट्वाइटें हफते के सातो तिनों चलती है अलाकि कोवीड काल में बीच में थोड़े दिनों के यह बंद रही थी लेकिन अब यह ट्रेन फिर से स्टार्ट हुई है पूरी तरह से सारी ट्रेन अभी वरकिंग नहीं है कुछ ही लिमिटेट ट्रेन चल रही है उसमें से यह ट्रेन का नजारा पीछे मेरे देख रहे हैं कितनी चोटी है यह ट्रेन और इसके जो चेयर कार के बारे में अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर हमें सीट मिली है फर्स क्लास के लिए ट्राइ किया था लेकिन वहां पर सीटी में कोछ इशू हो गया और हमको मिली है सेकेंड चेयर का अमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुती आगे अच्छा लगने वाला है बने रहे वाइटी भरक पर हमेशा इस तरह से जदा सदा लाइक करें ताकि इसी तरह के और बहुती यूटिफुल कंटेंट और जबदस कंटेंट आपके लिए मैं कमेशा लिए करके आता रहूं आए स्टार्ट करते हैं आपको इन्फॉर्मिशन देना वर्ल्ड की सबसे फेमस ट्वाइट ट्रेन जर्नी के बारे में जैसे युनेसको ने वर्ल्ड हैरिटेस साइट के रूप में घोशित कर रखा है पूरी यात्रा के दौरान आप बने र स्क्राइब करें मत जाना साथ में लगए बेल आइकन को दबाना ओल को सेलेक करना वीडियो जादा से जादा लाइक करना आए शुरू करते हैं 1903 में बनाई गई ये ट्वाइट ट्रेन इंजिनरिंग का मार्वल है जिसमें 102 टनल 864 ब्रिजिस और 919 स्टनिंग कर्व्स आत जलती है जो कालका को शिमला से जोडती है इसमें ब्रेट टेकिंग व्यूस माउंटेंस लश पाइन फॉरेस्ट वाटरफल्स वैली और पिक्चर के बहुत ही सुन्दर नजारे मिलते हैं और बीच में पढ़ने वाले जितने भी रेलवे स्टेशन आपके रास्ते में आते ह हैं और आपको उस पुराने समय में ले जाते हैं जिसके बारे में आप बहुत सारी जानकारियां हासिल करना चाहते थे अब आपको इस ट्रेन के बारे में जानकारी देते हैं इस ट्रेन का नाम है जिसमें मैं बैठा हूँ कालका शिमला फेस्टिवल स्पेशल क्योंकि कोव नाम से ट्रेन संख्या 04515 हफते के सातों दिन चलती है बारे बच करके 10 मिनट से स्टार्ट हो करके लगबग 17 बच करके 20 मिनट मतलब 5 बच करके 20 मिनट शाम को पहुचाती है और इसकी बुकिंग अगर आप करना चाहते हो तो सेम मन्त में होती है तो कि बहुत सारी वीवर मार्च में ही स्टार्ट हुई एक मार्च है इसलिए कन्फ्यूज मत होई है ट्वाय ट्रेन की बुकिंग कराइए सेम मन्त में जा करके ट्रेवल डिस्टेंस है 96 किलोमेटर अगर तो दोस्तों हम हैं अभी कालका शिमला ट्वाय ट्रेन के बड़ोग स्टेशन पे सबसे बड मेरे साथ कर रहे हैं वह बहुत इंजॉय कर रहे हैं पीछ आप मेरे वैली भी देख सकते हैं और अभी क्योंकि सबसे बड़ा हॉल्ट है में ट्रेंस भी चल रही है और यहां के आप नजारे देखिए तो मज़ा ही आ जाएगा चारतर वैली है इसलिए ये कालका शिमला ट् करते हैं इस टेशन कोड के एलके मतलब कालका बारेभच करके दस मिनट पर स्टार्ट होती है जो पड़ता है आपके हर्याणे स्टेट में उसके बाद पड़ता है स्टेशन कोड़ दी-एमपी धरश्रम्पुर लगबग तेरहग बचकर के 42 मिनट पर पहुंसती है और 13 बचकर के 47 मिनट पर वहां से चलना स्टार्ट होती है पांच मिनट का इसमें वेटिंग टाइम है और ये कालका से 33 किलोमेटर की यात्रा यहां पर पूरी कर लेती है next station है KMTI मतलब कुमार हटी 14 बचकर के 5 मिनट पर पहुंसती है और 14 बचकर के 6 मिनट पर बहां से निकलती है एक मिनट का halt है और उसके बाद यह पहुंसती है आपकी BOF मतलब बरोज पर 14 बचकर के 17 मिनट पर पहुंसती है चौदे बच करके 27 मिनट पे चलती है लगबग 8 से 10 मिनट का हॉल्ट है और यह यात्रा पूरी कर चुकी है कालका से लगबग 42 किलोमेटर अब चलते हैं S.O.L. स्टेशन कोर्ड मतलब सोलन सोलन पहुंसती है 14 बच करके 49 मिनट पे और 14 बच के 41 मिनट पे निकलती है 2 मिनट का हॉल्ट है और यह कालका से दूरी तैकर चुके है 46 किलोमेटर नेक्स स्टेशन है सलोगरा S.L.R. स्टेशन कोर्ड लगबग दिन के पहुंसती है 3 बच मतलब 15 बच और 15 एक पर निकल जाती है 1 मिनट का हॉल्ट है नेक्स है कंडा घाट के DZ इस्टेशन कोर्ड 3 बच के 17 मिनट पे चलती है और 3 बच के किस मिनट पे निकलती है 4 मिनट का हॉल्ट है उसके बाद आता है TVI स्टेशन कोड तारा देवी लगबग 16.35 मतलब 4.35 पे पहुँचके 4.36 पे निकलती है एक मिनट का हॉल्ट है और यह कालका से दूरी तै कर चुके है 85 किलो मीटर नेच्स्ट है JTO Station कोड जटोग लगबग 4.50 मिनट पे चलके वहाँ पे पहुँचके 4.45 के 5.40 मिनट पे निकलती है एक मिनट का हॉल्ट है नेच्स्ट है SHZ मतलब summer hill पाँच बच के दो मिनट पे पहुंचती है पाँच बच के चार मिनट पे चल देती है दो मिनट का halt है और हम दूरी तै कर चुके हैं 0 से 93 किलो मीटर लास टेशन है शिमला जो लगभग पहुंच जाती है पाँच बच करके 20 मिनट पे और पूरी हमने कालका से जरनी तै कर ली है 96 किलो मेटर तो आपको जानकारी कैसे लग रही है ये कमेंट करके जरूर बताएगा और भी कुछ जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो पर कमेंट करके आप मुझसे पोश्च सकते हैं अब आपको बताना स्टार्ट करते हैं श्وع माने के बारे में ये ज तून आफ्टर दा फर्स्ट एंगलो गुर्खा वार पहली गुर्खा वार एंगलो के बाद शिमला देन कॉल जिसे हम तब के नाम से शिमला के नाम से जानते थे S.I.M.L.A. इस्टेबलिश किया गया 1864 में शिमला को बनाया गया और इस टाउन को बनाया गया ब्रिटिशन्स की समर कैपिटल और इसके बाद जो ब्रिटिश आर्मी का हैटकॉाटर था वो भी यहीं बरिस्तित था बर दो ऑनली इशू बास कनेक्टिविटी लेकिन केवल कनेक्टिविटी का इशू था शिमला पहुचने के लिए आपको बैल गाड़ी से आना होता था जो बहुते रिस्की होती थी डेंजरस होती थी और लगभग बहुत जादा टाइम लगता था और इसको कम करने के कालका शिमला नैरो गेज को स्टार्ट किया गया और यह है ट्रेन कालका शिमला ट्वाय ट्रेन के नाम से जानी गई 1903 में इसके स्थापना की गई और सबसे पहले इस जर्नी को करने वाले जो यात्री थे वो वाइसराय आफ इंडिया थे लौड करजन उसके बास सी यह है प्रतिदीन चलती है और आइकानिक सिंबल बन गई है पूरे शिमला के लिए तो दोस्तों आपको शिमला के हिस्ट्री जान करके बहुत ही आनन्द आया होगा और आप भी अगर कुछ और जानकारी जानते हैं शिमला की हिस्ट्री के बारे में तो वीडियो पर कमेंट करके ह हमें भी बताएं ताकि हमारे वाईटी भारत के और दर्शक भी इस शिमला के बारे में बहुत ही इंटरस्टिंग जानकारी हासिल कर सकें। इसके अलाबा ट्वाई ट्रेंज से जब आप शिमला पहुँचेंगे तो आपको बहुत बहुत सारे ब्यूटीफुल प्लेसिस देखने को मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लग रही होगी। आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी शिमला जाएं तो माल रोड के आसपास ही होटल लें। क्योंकि सबसे ज़ादा प्लेसिस माल रोड के आसपास ही अगर लोकल साइट सींग की बात करें। बाकि सारी जानकारी आपको नेक्स्ट आने वाली शिमला ट्रैवल सिरीज में मिल जाएगी। पिछले वीडियो को देखने के लिए उपर आई बटन पे जाके क्लिक कर सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में। मैं इस पूरी शिमला सीरीज के सारे वीडियो के लिंक एक एक करके देने जा रहा हूँ हूँ आप इंजॉय करिए इस पूरी राइड का और जरूर इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें चलिए मेरी तरह ही बहुत सारे यहाँ पर तुरिस्ट आप देख सकते हैं शिमला के ट्वाय ट्रेन में सफर कर रहे हैं और एक तुरिस्ट से आज आज आपको यहाँ पर मुलाकात करवाने जा रहा हूँ इसके बारे में मैं बिल्कुर करूँ आने के लिए आप देखे हमारे देश की बहुत खूबसूरत जरनी है कालका से लेके शिमला तक कि हमारा काफ़ी अच्छा ग्रीन हैं काफी सुन्दर देखने के लिए हिमाचल आप इस जरनी को जरूर ट्राय करें अपनी फैमिली के साथ ट्राय करें झाल झाल